बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल commerce zone पर। आज हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 21 जो कि T.S Grewal से है और उसके पहले चैप्टर Partnership Fundamental से। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को समझना है, देन उसके बाद उसका सॉल्यूशन देखना है। Simran and Reema are partners sharing profit in the ratio of three to two. Their capital as on thirty first March twenty twenty. इनकी कैपिटल जो है ईयर के एंड में दे रखी है, ट्वेंटी ट्वेंटी थर्टी फर्स्ट मार्च लिखा है, ईयर की क्लोजिंग डेट है और क्लोजिंग डेट पे दोनों की कैपिटल दो दो लाख रुपए है each. Whereas current account had balances of rupees fifty thousand and rupees twenty five thousand respectively. देखिए यहाँ पे करंट अकाउंट का बैलेंस दे दिया है, इसका मतलब ये जो पार्टनर की कैपिटल है दो लाख, ये कैसी कैपिटल हो गई, ये हुई आपकी फिक्स्ड कैपिटल। जब भी किसी भी क्वेश्चन में आपको करंट अकाउंट का बैलेंस दे दे, इट मीन्स वहाँ की जो, वहाँ पे जो पार्टनर्स की कैपिटल है वो कैसी होगी, फिक्स्ड होगी। ठीक है, फिर क्या करा, interest on capital is to be allowed five percent per annum. The firm earned a net profit of rupees three lakh for the year ended thirty first March twenty twenty one. Pass the journal entries for interest on capital and distribute of distribution of profit. Also prepare profit and loss appropriation account for the year. तो इसको तो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, इसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालने में कोई बहुत ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। ठीक है, तो जैसे कि फाइव परसेंट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है तो आप निकाल लीजिए, दो लाख का पाँच परसेंट कितना होगा, दस हज़ार होगा। तो ये तो आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ जाएगा। ठीक, कौन कौन दो पार्टनर हैं यहाँ पे हमारे, सिमरन और रीमा। ठीक है, तो सिमरन का जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा वो टू लाख का फाइव परसेंट कैलकुलेट करना है, तो फाइव अपॉन हंड्रेड आपने कर लिया और आपका आ जाएगा टेन थाउजेंड। ठीक है, इसी तरह से आप रीमा का कैलकुलेट करेंगे तो रीमा का भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टेन थाउजेंड ही आएगा। ठीक है, अब जरा बात आती है कि हमें नेट प्रॉफिट थ्री लाख रुपीज़ दिया है और आपसे कहा है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की जर्नल एंट्री करनी है और डिविजिबल प्रॉफिट भी फाइंड आउट करना है, यानी पी एंड एल एप्रोप्रिएशन भी बनाना है। तो पहला काम हम कर लें, जर्नल एंट्री कर लें। ठीक है, तो देखिए जर्नल एंट्री क्या होगी, जर्नल एंट्री जो करना है, अभी हमने जो लास्ट क्वेश्चन आपको पढ़ा बताया था उसमें भी सेम ऐसी ही था, जर्नल एंट्री करनी थी। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहाँ पे दिया है और आपको जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करनी है। जैसा कि हम देख चुके हैं कि यहाँ पे पार्टनर्स की कैपिटल कैसी फिक्स्ड है, तो जब पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स्ड होती है तो कोई भी एंट्री जो है वो करंट अकाउंट से रिकॉर्ड होती है, पार्टनर्स करंट अकाउंट से। तो क्या होगी एंट्री यहाँ, interest on capital account debit to Seema's current account. ठीक है, टू Rima's current account, ठीक है। तो करंट अकाउंट हमने रिकॉर्ड कर दिया। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो दोनों का टेन टेन थाउजेंड आया था, ये यहाँ डाल देंगे, ठीक है। और टोटल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना आया था, ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर है यहाँ पे। और फिर आपसे कहा है कि prepare P and L appropriation, तो अब पी एंड एल अप्रोप्रिएशन हम लोग बना सकते हैं यहाँ पे, profit and loss appropriation account, ठीक। इसको बनाना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, हो गया है अब तो, क्योंकि आप लोग इतने क्वेश्चन कर चुके हैं, तो अब पी एंड एल अप्रोप्रिएशन आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा बाई नेट प्रॉफिट, जो कि आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है। हमारे पास जो क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट गिवन है वो है थ्री लाख रुपीज़, ठीक है। तो थ्री लाख रुपीज़ आपका नेट प्रॉफिट आ गया यहाँ पे। और डेबिट साइड में आपका क्या आ जाएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जो कि फर्म के लिए क्या होता है, एक्सपेंस। तो to interest on capital account, ठीक है। रीमा का है टेन थाउजेंड और सीमा का भी है टेन थाउजेंड। तो टोटल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक। अब थ्री लाख में आप ट्वेंटी थाउजेंड माइनस कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टू डिविजिबल प्रॉफिट, ठीक है। तो डिविजिबल प्रॉफिट कितना आएगा, टू लाख एटी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। हमें टू लाख एटी थाउजेंड क्या मिल गया, डिविजिबल प्रॉफिट। और आप देखिए आपको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या दिया है क्वेश्चन में, चेक करिए। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा थ्री टू टू, तो जो भी हमारा डिविजिबल प्रॉफिट आया टू लाख एटी थाउजेंड, उसको टू इस टू, सॉरी क्या था, थ्री इस टू टू में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। तो रीमा एंड सीमा को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा थ्री इस टू टू के रेशियो में। तो two lakh eighty thousand upon five से डिवाइड करेंगे, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव बचे थ्री, फाइव सिक्स या थर्टी। अब इंटू थ्री कर देंगे, तीन जीरो थ्री सिक्स या एटीन का एट बचे वन, थ्री फाइव या फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, ये हो जाएगा। और तीन जीरो टू सिक्स या ट्वेल्व का टू बचे वन, टू फाइव या टेन, वन इलेवन, ये आपका टोटल डिविजिबल प्रॉफिट आ गया, ठीक है। तो होप सो आपको ये समझ में आएगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।